Hi everyone, welcome back to Bankingboost YouTube channel. आज मैं इस पार्टिकुलर वीडियो में कवर करूंगा ESIC UDC double SO computer skill test को। और इस पार्टिकुलर वीडियो में आप लोगों को एक डाउट देखने को मिलेगा PowerPoint के अंदर। किसी स्टूडेंट ने टेलीग्राम के प्राइवेट ग्रुप में पूछा था, तो मैं इसको आप लोगों को क्लियर कर दूंगा इस वीडियो के अंदर। तो पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि डाउट क्या था। तो डाउट जो था, टाइटल के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो टेक्स्ट, तो उनका जो टेक्स्ट है Justify नहीं हो पा रहा था, ठीक है। तो ये क्यों नहीं हो पा रहा था, तो मैं आप लोग को बता दूं। जैसे कि आप लोग उनका डाउट यहाँ पर देख सकते हो, मैं इसको थोड़ा सा जूम करके दिखा दूं क्योंकि इमेज जो है सही से नहीं है, इसीलिए मैं आप लोग को दिखा दूं यहाँ पर। तो देख सकते हो उनका जो PowerPoint का वर्जन है 2007 का है, इसीलिए उनको ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा था, लेकिन इसको आप लोग सही कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इंडिया के बाद जो है यहाँ पर उनका Justify नहीं हो पा रहा था। Justify करने के बाद भी यहाँ पर आप लोग देख भी सकते हो Justify किया हुआ है लेकिन नहीं हो पा रहा था। लेकिन क्यों नहीं हो पा रहा था ये मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा, तो चलो देख लेते हैं। तो मैं इस इमेज को पहले तो क्लोज कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं आप लोगों को PowerPoint के अंदर ले जाता हूँ। तो आप लोगों को सिर्फ इसी तरह से सारा चीज़ को करना है जिस तरह से यहाँ पर स्लाइड में दिया गया है। तो मैं यहाँ पर PowerPoint को 2007 का जो वर्जन है यहाँ पर मैं ले लेता हूँ और 2007 के वर्जन चलो मैं इसको डिलीट ही कर देता हूँ, ठीक है। मैं होम टैब में जाता हूँ, एक न्यू स्लाइड ले लेता हूँ। न्यू स्लाइड लेने के लिए आप लोगों को टाइटल एंड कंटेंट वाला हमेशा बोला जाता है, तो आप लोगों को टाइटल एंड कंटेंट वाला ले लेना है। तो मैं यहाँ पर टाइटल एंड कंटेंट वाला एक स्लाइड ले लिया हूँ। उसके बाद देखो आप लोग जब भी 2013 के वर्जन, 2010 के वर्जन के नीचे में करोगे, 2007 में करो या फिर 2010 में करो, तो आप लोगों को देखो वहाँ पर वाइड स्क्रीन नहीं देखने को मिलता है। मैं आप लोग को एक बार क्लियर कर दूँ, डिज़ाइन टैब में जैसे ही आप लोग जाते हो, ठीक है, तो यहाँ पर देखो स्लाइड का साइज दिखता है, ठीक है। तो स्लाइड साइज में यहाँ पर देखो सिक्सटीन इज टू नाइन आप लोगों को वाइड स्क्रीन यहाँ पर देखने को मिलता है। और मैं आप लोग को एक बार कस्टम में जाके भी दिखा देता हूँ। इनका जो विड्थ होता है वाइड स्क्रीन का 13.33 इंचेस होता है और हाइट यहाँ पर 7.5 इंचेस का होता है, ठीक है। लेकिन 2007 और 2010 में ये आप लोगों को देखने को नहीं मिलता है, तो इसको आप लोगों को कस्टम में जाकर करना पड़ता है। तो चलो मैं इसको पहले तो आप लोगों को स्लाइड का जो साइज है उसको चेंज कर लेता हूँ। तो इसको करने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, 2007 या 2010 के बजट में, तो मैं 2007 में अभी करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को, क्योंकि उनका डाउट 2007 में ही था। तो आप लोग को डिजाइन टैब में चले जाना है। डिजाइन टैब में चले जाने के बाद पेज सेटअप आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। 2013 में तो आप लोग को अभी मैंने यहाँ पर दिखाया, लेकिन आप लोग को इस जगह में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, या तो कस्टम में चले जाना है, ठीक है, या फिर अगर कहीं भी रखा हुआ है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। मान लो यहाँ पर रखा हुआ है, तो आप लोगों को क्या करना है, विड्थ को 13.333 कर देना है, ठीक है, 13.333। और उसके बाद हाइट आप लोगों का बाय डिफॉल्ट यहाँ पर खुद ब खुद आ जाएगा, या फिर आप लोगों को 7.5 कर लेना है, ठीक है, खुद से। Then आप लोगों को क्या करना है, ओके कर देना है। जैसे आप लोग ओके करोगे तो आप लोगों का जो स्लाइड है वो वाइड स्क्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा, जिस तरह से आप लोगों का अपर वर्जन में रहता है। 2013 हो, 17 हो, 2013 13 हो जाए, या फिर 16 हो जाए, 17 हो जाए, या फिर 19 हो जाए, या उसके आगे, ठीक है।
तो चलो अब मैं यहाँ पर करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पर कॉपी कॉपी पेस्ट करूँगा, ठीक है। आप लोग वहाँ पर लिख सकते हो। मैं यहाँ पर कंट्रोल ए करके यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया, देन कंट्रोल सी करूँगा तो ये कॉपी हो चुका है। अब मैं यहाँ पर इसको एज ए टेक्स्ट पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो कंट्रोल भी करके इसको मैंने पेस्ट कर दिया, देखो लेकिन यहाँ पर बोल्ड है तो मैं इसको नॉर्मल टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देता हूँ। तो मैंने इसको नॉर्मल टेक्स्ट में कन्वर्ट कर दिया ताकि मैं आप लोग को बोल्ड करके दिखा सकूँ, ठीक है। उसके बाद मैं इसको क्या करूँगा, कंट्रोल ए करके सेलेक्ट कर लूँगा, उसको बोल्ड कर दूंगा और इसका एक बार मैं साइज आप लोग को दिखा देता हूँ साइज क्या है। तो देखो यहाँ पर सेलेक्ट करके रखा है, तो टाइम न्यू रोमन इसका फॉन्ट है और इसका फॉन्ट का जो साइज है 44 है। तो चलो मैं इसको टाइम्स न्यू रोमन में कर देता हूँ। पहले तो मैं इसको टाइम्स न्यू रोमन में कर लेता हूँ, ठीक है। टाइम्स न्यू रोमन में कर लिया और यहाँ पर देखो 45 का ही साइज है, तो इसको मैं इंटर कर दूंगा। जैसे ही मैं इंटर करूंगा देखो 44 का साइज में ये आ चुका है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद मैं देख लेता हूँ कुछ है, अंडरलाइन यहाँ पर दिया गया है और यहाँ पर इटलिक भी दिया गया है, तो मैं इसको अंडरलाइन भी कर दूंगा और इटलिक फॉर्म में भी इसको चेंज कर दूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों को कुछ इस तरह से दिखेगा। अब प्रॉब्लम जो है यहाँ पर टेक्स्ट में है, ठीक है, जो कि justify नहीं हो पा रहा था। वो जो है जो भी स्टूडेंट है उन वो वाइड स्क्रीन में करने के बाद भी उनको ये प्रॉब्लम फेस हो रहा था। तो चलो क्यों हो रहा था तो ये मैं आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा। तो मैं यहाँ पर टेक्स्ट को पहले तो कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल ए करूँ करूँगा, देन मैं कंट्रोल सी कर लूँगा और यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूंगा। कंट्रोल भी करके मैंने पेस्ट कर दिया और यहाँ पर मैं एज ए टेक्स्ट एकदम से सिंपल टेक्स्ट में कर लेंगे, ठीक है, ताकि फॉर्मेटिंग को मैं कर पाऊँ। तो मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट में कर दिया। और यहाँ पर देखो आप लोग को और एक प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो फर्स्ट लाइन को छोड़कर सभी लाइन जो है hanging हो रहा है, ठीक है। ये भी बहुत किसी का डाउट आया था बहुत दिन पहले, ठीक है, तो ये भी आप लोग यहाँ से क्लियर कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, सभी को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आप लोगों को इस तरह से यदि hanging होता है तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर चले जाना है लाइन स्पेसिंग में, लाइन स्पेसिंग ऑप्शन में चले जाना है। लाइन स्पेसिंग के ऑप्शन में चले जाने के बाद आप लोगों को बिफोर टेक्स्ट और यहाँ पर देखो hanging दिया हुआ है तो hanging हो रहा है, फर्स्ट फर्स्ट लाइन को छोड़कर सभी hanging होगा। अगर आप आप लोग फर्स्ट लाइन hanging करते हो तो देखो कुछ इस तरह से आप लोग को देखने को मिलेगा, फर्स्ट लाइन आप लोग का hanging हो जाएगा। और यहाँ पर बिफोर किया हुआ है इसीलिए आप लोग को ये दिख रहा है। तो आप लोग को जो भी है यहाँ पर जो भी दिया गया बिफोर टेक्स्ट, तो बिफोर टेक्स्ट के टेक्स्ट है तो इसको जीरो कर देना है आपको, और यहाँ पर इसको जीरो कर देना है, ठीक है। तो मैं इसको जीरो कर देता हूँ, तो इसको मैंने जीरो कर दिया। और यहाँ पर जो भी है फर्स्ट लाइन वाला और hanging, यहाँ पर आप लोग को नॉन कर देना है, नॉन कर देना है। नॉन करने के बाद आप लोग को स्पेसिंग दिख रहा है, स्पेसिंग भी आप लोगों को जो है यहाँ पर आप लोगों को पैराग्राफ जो स्पेसिंग है इसको भी जीरो कर देना है, यहाँ पर भी सिंगल कर देना है, ये ध्यान रखना। तो मैं इसको ओके करके जिस तरह से था उसी तरह से कर दिया, ठीक है। उसके बाद अब क्या प्रॉब्लम आ रहा था, इसको मैं साइज एक बार आप लोग को दिखा दूं। यहाँ पर देखो साइज है 28 का और टाइम न्यू रोमन ही है, ठीक है। तो 28 का साइज करना है। पहले तो मैं यहाँ पर टाइम्स न्यू रोमन कर देता हूँ। तो ये रहा टाइम्स न्यू रोमन और यहाँ पर 28 का साइज है तो मैंने 28 का साइज कर दिया। अब देखो 28 का साइज करने के बाद भी यहाँ पर तो देखो 28 का साइज है, लेकिन इंडिया यहाँ पर आ रहा है। लेकिन देखो यहाँ पर 28 का साइज है, लेकिन यहाँ पर फॉरेस्ट यहाँ पर आ जा रहा है, ठीक है। तो फॉरेस्ट ये नीचे कैसे आए और ये justify कैसे हो, ये मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। चलो मैं इसको justify करके भी दिखा देता हूँ। उससे पहले मैं यहाँ पर आउटलाइन शेप दे देता हूँ ऊपर वाले टाइटल में। तो आउटलाइन देने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ता है, तो यहाँ पर क्लिक कर दो, देन आप लोग फॉर्मेट में चले जाओ, देन आप लोग को शेप आउटलाइन दिख रहा है तो यहाँ पर आप लोग कर दोगे तो यहाँ पर आप लोग को एक आउटलाइन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर भी मैं एक आउटलाइन कर दे देता हूँ, ठीक है, इस टेक्स्ट बॉक्स में भी। तो चलो मैं यहाँ पर आप लोगों को एक आउटलाइन यहाँ पर भी दे देता हूँ, फॉर्मेट में जाऊँगा, शेप आउटलाइन कर दूंगा। अब देखो मैंने इसको सिलेक्ट करा, कंट्रोल ए करके सिलेक्ट करा, होम टैब में गया, देन इसको मैं justify करूंगा, ठीक है। देखो justify तो हो जा रहा है, लेकिन फॉरेस्ट यहाँ पर आ रहा है आप लोगों को, ठीक है, लेकिन आप लोगों को फॉरेस्ट नीचे आना चाहिए। तो वो जो स्टूडेंट है उन्होंने क्या किया होगा, यहाँ पर इंडिया, यहाँ पर फॉरेस्ट आ रहा है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख भी सकते हो। मैं यहाँ पर आप लोगों को एक बार दिखा दूँ। यहाँ पर उन्होंने क्या किया होगा, होगा यहाँ पर फॉरेस्ट में गया होगा, देन इंटर कर दिया होगा, ठीक है। इंटर जैसे ही करोगे देन ये आप लोग का क्या होगा, कंट्रोल ए करोगे, फिर भी आप लोग करोगे तो यहाँ पर आप लोग justify करोगे तो इंडिया यहाँ पर नहीं आएगा, क्योंकि आप लोगों ने सेंटेंस को ब्रेक कर दिया, ठीक है, ध्यान रखना। तो आप लोगों को ब्रेक नहीं करना है। मैं आप लोगों को बता दूं ये प्रॉब्लम क्यों हो रहा था, मैं यहाँ पर आप लोगों को पहले जैसा कर लेता हूँ मैं इसको, ठीक है। तो फर्स्ट यहीं पर रहने दो। देखो ये प्रॉब्लम इसलिए हो रहा था क्योंकि आप लोगों का जो रूलर है वो अलग अलग सेट होता है। 2013 का वर्जन में कुछ रूलर का जो सेटिंग है वो अलग होता है और 2007 के वर्जन में अलग होता है। तो क्या अलग होता है तो ये मैं मैं समझ समझाऊंगा आप लोगों को। तो आप लोगों को फॉर्मेट में चले जाना है, आप लोग को यहाँ क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को फॉर्मेट में चले जाना है। फॉर्मेट में चले जाने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो वर्टिकल जो रहता है यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हो वर्टिकल 3.15 रूलर रहता है, ठीक है, हाइट वाला। और यहाँ पर हॉरिजॉन्टल जो रहता है 11.5 रहता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो आप लोग को इसी में रखना है, तभी आप लोगों का 2007 के वर्जन में एज इट इज आएगा इस तरह का, अदरवाइज नहीं आएगा। तो मैं क्या करूंगा, इस यहाँ पर जो भी दिया गया है हॉरिजॉन्टल, तो इसको मैं 11.5 कर लूंगा। तो चलो मैं इसको 11.5 कर लेता हूँ। और ये आप लोग हाइट देख सकते हो, यहाँ से यहाँ से हाइट देखोगे आप लोग तो three three point one five inches का होगा। तो चलो मैं इसको एज इट इज कर लेता हूँ, 11.5 कर लेता हूँ। तो मैं इसको क्या करूँगा, 11.5 कर लूँगा। तो मैं 11.5 करने के लिए आप लोग को फॉर्मेट टैब में चले जाना है और यहाँ पर आप लोग को 11, देखो यहाँ पर 12 किया हुआ है, तो आप लोग को ये ध्यान रखना है, आप लोग को 11.5 कर लेना है। क्या करना है, 11.5। तो आप लोग को यहाँ पर 11.5 कर देना है। तो आप लोग जैसे 11 पॉइंट यहाँ पर 5 करते हो तो आप लोगों का एज इट इज आ जाता है। देखो इंडिया यहाँ पर आ चुका है। अब देखो यहाँ पर आप लोगों को मैं एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो थ्री वन पॉइंट फाइव भी कर सकते हो, इसका खासा यूज नहीं है आप लोगों का वर्टिकल वाला, चाहो तो आप लोग कर भी सकते हो। तो 3.15 मैं यहाँ पर कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पर 3.15 इसको करो या ना करो, इसमें आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है, ध्यान रखना।
तो ये तो हो चुका। तो आप लोग का यहाँ पर डाउट क्लियर हो गया होगा कि इंडिया क्यों नहीं आ रहा था, तो अब इंडिया आप लोगों को एज इट इज जगह में दिख रहा है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को दिखा दूं, यहाँ पर देखो 1.5 का स्पेसिंग है, ठीक है। इसीलिए ये ये देखो, ये जो वर्टिकल है इसको आप लोग ध्यान मत दो, आप लोग हॉरिजॉन्टल को ध्यान में रखो, ठीक है। इसका जो रूलर सेट है कुछ इस तरह से है। तो मैं यहाँ पर 1.5 का साइज भी दे देता हूँ ताकि आप लोग को सही से दिख जाए। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, वन पॉइंट साइज 1.5 का स्पेसिंग देना है। तो आप आप लोगों को क्या करना है, लाइन स्पेसिंग में चले जाना है, देन आप लोगों को 1.5 कर देना है। जैसे ही आप लोग 1.5 करोगे तो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। अब मैं आप लोगों को टाइटल दिखा दूं, यहाँ पर देखो टाइटल भी मिसमैच हो रहा है, कुछ इस तरह से आ रहा है। तो आप लोगों को टाइटल में जैसे मैं जाऊंगा, देखो टाइटल में आप लोग को मैं दिखा दूं 11.5 का यहाँ पर भी दिख रहा है और यहाँ पर भी आप लोग को 1.13 का दिख रहा है, ठीक है। तो ये देखो ये जो वर्टिकल है वो दिख रहा है, तो इसको भी आप लोग को 11.5 ही कर लेना है, ध्यान रखना। तो मैं इसको 11.5 में सेट कर देता हूँ, फिर से फॉर्मेट में चले जाऊंगा और यहाँ पर मैं 11.5 में कर दूंगा। तो देखो ये एज इट इज़ एक ही जगह में आ चुका है, ठीक है। अब आप लोगों का कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप लोग जो भी फॉर्मेट है अपने हिसाब से कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर फॉर्मेट भी थोड़ा सा कर ही देता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। तो लेस से लेकर मैं यहाँ तक लेजिस्लेशन तक क्या करूंगा, सिलेक्ट कर लूंगा। तो लेस से लेकर मैंने लेजिस्लेशन को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, बोल्ड कर देना है। बोल्ड है तो बोल्ड, इटैलिक्स है तो इटैलिक्स कर देना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद अंडरलाइन भी किया गया है तो मैं इसको अंडरलाइन भी कर देता हूँ। उसके बाद मिनिस्ट्री तक आप लोग को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप लोग को अंडरलाइन कर देना है। तो मिनिस्ट्री के बाद मैं यहाँ पर क्या करूंगा, सिलेक्ट करके अंडरलाइन कर दूंगा। तो चलो मैंने इसको अंडरलाइन भी कर दिया, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। तो यही था कुछ स्लाइड। यहाँ पर आप लोग को नेम ऐड करने बोला है तो आप लोग नेम खुद से ऐड कर लेना टेक्स्ट बॉक्स में। ये तो आप लोगों को पता ही होगा, मैंने आप लोगों को इन डिटेल में आप लोगों को ऑलरेडी बहुत सारे लेक्चर में बता चुका हूँ, ठीक है। तो ये आप लोग कर लोगे खुद से। मैं यही वाला डाउट क्लियर करने के लिए आप लोगों का मैं इस वीडियो को बना रहा था, ठीक है। अब आप लोगों का कोई डाउट नहीं होगा। देखो यहाँ पर 11.5 का आप लोग को हॉरिजॉन्टल कर लेना है, वर्टिकल आप लोग नहीं करो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप लोगों को ध्यान रखना है फॉर्मेट में जाकर। अगर आप लोग का 2007 का वर्जन है तो 11.5, अदर नहीं तो आप लोगों को लगेगा कि Justify नहीं हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये था आप लोगों का डाउट। आशा करता हूँ आप लोगों का डाउट क्लियर हुआ होगा। और यहाँ पर मैं आप लोगों को एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे देता हूँ PAID PDF के बारे में, ठीक है, जिनको पता नहीं है तो यहाँ पर देख सकते हो आप लोग। यहाँ पर मैं आप लोगों को जूम करके दिखा दूँ ताकि आप लोगों को सारा चीज़ दिख, दिख पाए। तो मैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ये है 10 एग्जाम लेवल प्रैक्टिस सेट। इस ई बुक के अंदर आप लोगों को 10 एग्जाम लेवल का प्रैक्टिस सेट मिलेगा। ESIC UDC और डबल SO दोनों के लिए ये हेल्पफुल रहेगा। और यहाँ पर आप लोगों को 20 ms PowerPoint का स्लाइड, 10 ms word का सीट और 10 ms excel का सीट, मतलब आप लोगों को 10 फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट मिल जाता है। और ये प्योर एग्जाम लेवल का है, ठीक है, प्योर एग्जाम लेवल का है। और इसका जो प्राइस है नब्बे नब्बे रुपया है। और इसमें आप लोगों को एक डाउट सॉल्विंग ग्रुप में मिल जाता है, प्राइवेट ग्रुप, जहां पर आप लोग अपना मल्टीपल डाउट को एक साथ पूछ सकते हो वहां पर, ठीक है। और मैं उसका वहां पर आप लोग को रिप्लाई कर देता हूं। और वहां पर बहुत सारे स्टूडेंट हैं तो वहां से भी एक दूसरे का आप लोग हेल्प कर सकते हो। तो अगर आप लोग इस पीडीएफ को परचेज करते हो, परचेज करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, एक मेल करना है टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए, ठीक है। तो आप लोग को banking boost two thousand twenty two at the rate of Gmail dot com में क्या कर देना है, एक मेल कर देना है। मेल में आप लोग को सब्जेक्ट में लिखना है टेलीग्राम लिंक और आप लोग को बॉडी में ऑर्डर आईडी अपना दे देना है, ठीक है। या फिर पेमेंट का स्क्रीनशॉट भी आप लोग देख सकते हो। तो मैं आप लोग को वहाँ पर लिंक शेयर कर दूंगा, तो आप लोग वहाँ से डायरेक्ट Telegram Channel पर ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो टेलीग्राम ग्रुप है सिर्फ और सिर्फ इसी पीडीएफ के लिए है, ध्यान रखना, ठीक है। अगर आप लोगों ने ये दोनों में से कोई पीडीएफ परचेज करते हो तो आप लोग इस टेलीग्राम में ज्वाइन नहीं कर पाओगे। ये जो टेलीग्राम ग्रुप है सिर्फ और सिर्फ इसी, इसी ई बुक के लिए मैंने बनाया है, ठीक है। और अगर आप लोग चाहते हो कि थोड़ा सा हाई लेवल का प्रैक्टिस करने है तो ये फर्स्ट वाला पीडीएफ को परचेज कर सकते हो। यहाँ पर आप लोग को हाई लेवल का कंटेंट मिल जाता है। यहाँ पर आप लोग को फोर क्वालिटी प्रैक्टिस सेट मिलता है। इसका जो प्राइस है थर्टी रुपीज़ है। और ये जो सेकंड जो पीडीएफ है इसमें आप लोग को सिक्स एग्जाम लेवल का प्रैक्टिस सेट मिलता है और इसका जो प्राइस है फोर्टी फाइव रुपीज़ है। और आप लोग को तीनों का जो पीडीएफ का BUY LINK है आप लोग को इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग डायरेक्ट तीनों पीडीएफ को परचेज कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये था एक छोटा सा वीडियो, आशा करता हूँ आप लोगों को सारा चीज़ समझ में आया होगा इन डिटेल में। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.